कि यह सब चीजों को देखने के लिए नियंत्रित करने के लिए बहुत रही बात है ते इस पर तो निश्चित रूप से पूरे तोर पर कारवाई यूदि चाहिए कि इंदर सरकार ने भी तो कहा ही है कि इंदर सरकार ने तो कहा ही है इसके बारे में कि जो गलत चीजें उस पर एक्षन होना चाहिए तो इसलिए इसके बारे में तो सब लोगों की राय होनी चाहिए कि कभी भी किसी को तंग नहीं करना चाहिए और किसी को भी इस तरह से उसके चीजों को अपने नियंत्रन में लेने की कोशिस नहीं होनी चाहिए जो नई टेकनोलोजी आई है आप जानते हैं उसका तो दो पहलू है कि दो पहलू तो होई गया है एक तरफ सबको लाब है और दूसरी तरफ लोग उसी की भी किया गया कि देखें आप तो जानते हैं कि 2019 में फरवरी और 2020 के भी फरवरी में हाउस से हम लोगों ने सर्वसम्मती से प्रस्ताव पारित किया है नब्बे से ये दिमाग में बात आई और उसके बारे में हम कई बार बता चुके हैं लेकिन यहां पर भी हाउस के अंदर भी इस बातों को रखें 2019 में भी और 2020 में भी तो वहां से भी हम लोगों ने सर्वसम्मती से प्रस्ताव भीजा है हम तो आग्रह करेंगे कि एक बार जरूर करना चाहिए अब दस के बाद कुछ दिन के बाद लोगों ने किया था कास्ट का सेंसस किया तो उसका तो कोई मतलब आया नहीं ठीक से हुआ नहीं तो जो बन करके तयार हुआ था तेरह में तो तेरह के बाद तो कभी पब्लिस नहीं हुआ क्या कि किस इलाके में किस जातिकी कितनी संख् एक बार जरूर होना चाहिए कास्ट बेस सेंसस ताकी मालूम हो जाये और जो गरीब गुर्वाद दबके के लोग हैं S.C.S.T. के अलावे बाकी जो लोग हैं उनको भी इसका लाब बिलेगा और पता चल जाएगा इस सही मायने में इनकी संख्या कितनी है और जब संख्या का पता चलेगा तो आप उनके उधार के लिए भी उनको विक्सित करने के लिए काम करेंगे तो मैं तो पुना हनुरोध करूँगा कि वह यह हम लोग का है और उधा जो पार्लियामेंट में यह बताया गया कि नहीं हो पाएगा तो हम लोग तो आग्रह करेंगे किस पर जरूप और करिए और हम पहले भी नसर्प यहां से प्रस्ताव गया है हमने बादशित भी कि थी तो हम लोग की तो इच्छा है भै कि होना चाहिए और उस सब के हित में कि अधियर रही है अधियर फ़्यों कर दो देगा है हम अधियर करेंगे है तो आगा तो यह ज़िए अधियर करें दो इसकिए